नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम आपको cefixime and ofloxacin tablet के बारे में बताएंगे, जो कि एक कॉम्बिनेशन में मेडिसिन आती है। इसके ब्रांड नेम के बारे में बात करेंगे कि ये मेडिकल स्टोर पे आपको किस नेम से और कितने रुपए की मिलती है। साथ ही दोस्तों बात करेंगे कि ये जो दवाई है ये किस क्लास की दवाई होती है। साथ ही दोस्तों बात करेंगे कि इसके उपयोग क्या क्या हैं, जो कि हम डिटेल में बात करेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए पूरा video देखें, नहीं तो बाद में आप कमेंट करेंगे कि ये नहीं बताया, वो नहीं समझ में आया। और दोस्तों बात करेंगे कि ये दवाई कैसे उपयोग की जाती है, क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट आते हैं, क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए ये दवाई लेते समय। video के अंत में हम आपको बताएंगे कि ये दवाई किन दवाइयों के साथ में नहीं लेनी चाहिए, इसके ड्रग इंटरेक्शन के बारे में। तो चलिए फटाफट video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके ब्रांड नेम की। तो ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम हैं दोस्तों, जैसे कि zifi O tablet के नाम से आती है, जिसमें जो cefixime की मात्रा रहती है वो 200 मिलीग्राम रहती है और ofloxacin की जो मात्रा रहती है वो भी 200 मिलीग्राम रहती है। दोस्तों अगली जो टैबलेट है वो है महासेफ प्लस के नाम से आती है। इसमें भी 200 mg plus 200 mg की स्ट्रेंथ में ये भी आती है। बात करें इसके MRP के बारे में तो दोस्तों ये 15 रुपये पर टैबलेट के हिसाब से मिलती है, जो कि 150 रुपये की 10 टैबलेट की स्ट्रिप इसकी आती है। अगला दोस्तों जो इसका ब्रांड है वो है zifi O 100 DT। DT का मतलब दोस्तों है dispersible tablet, वो टैबलेट जो माउथ में ही डिसॉल्व हो जाती हैं। इसमें जो दोस्तों cefixime है वो 100 मिलीग्राम है और साथ ही जो दोस्तों ofloxacin है वो भी 100 मिलीग्राम डाली गई है। इस टैबलेट की कीमत की बात करें तो ये भी 11 रुपये पर टैबलेट के हिसाब से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी, आप वहां से जाके इसे खरीद सकते हैं। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि ये जो दवाई है ये किस क्लास की दवाई होती है। तो दोस्तों दोनों दवाइयों के बारे में हम जानेंगे। पहली जो दोस्तों cefixime है ये सिफेलोस्पोरिन क्लास की एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। वैसे दोनों एंटीबायोटिक मेडिसिन हैं। ofloxacin की बात करें तो दोस्तों ये फ्लोरोक्विनोलोन क्लास की एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। तो दोस्तों ये जो दोनों दवाइयां हैं ये एंटीबायोटिक क्लास की ही दवाइयां हैं। अब Friends बात कर लेते हैं कि इस दवाई का उपयोग किन किन कंडीशन में और कब कब किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं डिटेल में। तो इसका उपयोग मुख्य रूप से बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के उपचार में किया जाता है। कुछ मैं आपको कंडीशन बताता हूं, जैसे कि कान में अगर संक्रमण हो जाता है किसी प्रकार का, जैसे कान में दर्द होना, कान से पस निकलना, तब इसका उपयोग डॉक्टर करते हैं। टॉन्सिल के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। सुजाक नाम की आपने बीमारी सुनी होगी।
उसको ठीक करने के लिए इसका उपयोग होता है। और दोस्तों यूरिन इन्फेक्शन मतलब यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है बैक्टीरिया से, उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर इस दवाई को देते हैं। और दोस्तों आंखों में अगर किसी प्रकार का संक्रमण है तब भी इसका उपयोग किया जाता है। कुछ और भी इसके उपयोग हैं, जैसे कि दोस्तों साइनसाइटिस के उपचार में, गले में इन्फेक्शन है, गले में दर्द रहता है, निमोनिया है, या फिर दोस्तों गुर्दे का संक्रमण है, मतलब लंग्स से रिलेटेड संक्रमण हो गया है जैसे कि बैक्टीरिया से, तब इसका उपयोग करते हैं। और दोस्तों इसका उपयोग टाइफाइड बुखार को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर करते हैं। साथ ही दोस्तों इसका उपयोग न्यूट्रोपेनिया को ठीक करने के लिए और ऊपरी श्वसन तंत्र मतलब फेफड़ों से जो ऊपर वाला है हमारा ये गला वगैरह, इसमें अगर संक्रमण हो गया है तब इसका उपयोग किया जाता है। पेरिटोनाइटिस को ठीक करने के लिए इसका उपयोग होता है। साथ ही दोस्तों पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ को ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो बहुत सारी कंडीशन हैं। और दोस्तों जैसे कि कान बजना, कान से कान बजता रहता है लोगों का, तब इसका उपयोग किया जाता है। और दस्त के उपचार में भी इसका उपयोग होता है। तो दोस्तों इसके कई सारे मल्टीपल यूजेस हैं जो कि डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको अदर अदर कंडीशन में मरीज को देता है। अब Friends हम बात कर लेते हैं कि ये जो दवाई है ये आपको लेनी कैसे है। तो दोस्तों इस दवाई का उपयोग आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद कर सकते हैं। और जिस हिसाब से आपका डॉक्टर डोज और दिन में जितनी बार लेने को बोले आप उस हिसाब से इस टैबलेट का उपयोग करें। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो साइड इफ़ेक्ट सब मरीजों में नहीं देखा जाता है, लेकिन कुछ मरीजों में देखा गया है कि ये दवाई लेने के बाद में जैसे कि नोजिया, वॉमिटिंग की शिकायत करना, मतलब उल्टी मतली की शिकायत करते हैं, दस्त लग जाना या फिर पेट में दर्द महसूस होना या फिर एलर्जिक रिएक्शन होना, जैसे कि स्किन पे इचिंग होना, रैशेज निकलना। अगर ऐसी कोई भी कंडीशन आपको दिखाई देती है तो तुरंत इसको लेना बंद करें, घबराएं नहीं और अपने डॉक्टर से संपर्क करें, वो आपका फर्दर ट्रीटमेंट करेंगे। अब Friends हम बात कर लेते हैं सावधानियां क्या क्या रखनी है ये दवाई लेते समय। तो सावधानियों में जैसे कि अगर आपको इस दवाई से एलर्जी है तब इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। एल्कोहल का जब सेवन करें तो इस दवाई को उस टाइम ना लें। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग होने पर हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह लेकर इस दवाई का उपयोग करें। और अगर लीवर और किडनी की गंभीर बीमारी है तब भी इस दवाई का उपयोग अपने आप से ना करें, हमेशा डॉक्टर की सलाह लें फिर इस दवाई का उपयोग करें। अब दोस्तों जैसा कि हमने बताया था कि हम video के लास्ट में इसके ड्रग इंटरेक्शन के बारे में देखेंगे कि किन दवाइयों के साथ में ये दवाई नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों जैसे कि इसमें जानलेवा इंट्रैक्शन है, मध्यम इंट्रैक्शन है। तो दोस्तों इसमें जैसे कि टिजानिडीन के साथ में इसका उपयोग नहीं करना चाहिए, सेलेजिलीन हो गया, रसाजिलीन हो गया, या फिर दोस्तों कॉलेरा जो वैक्सीन्स होती हैं, और डिसोपायरामाइड हो गया, या फिर दोस्तों क्विनिडीन हो गया, वारफेरिन हो गया, आयरन हो गया, और दोस्तों सिनाकैल्सेट हो गया। तो इन दवाइयों के साथ में इसका उपयोग बिल्कुल ना करें। और भी कुछ दवाइयाँ हैं जैसे दोस्तों प्रोबेंसिड हो गया, या फिर कार्बामाजीपाइन हो गया, एथिनिल एस्ट्राडियोल हो गया, एमिकासिन हो गया, इंडोमेथासिन हो गया, कीटोप्रोफेन हो गया। तो इन दवाइयों के साथ में इसका उपयोग ना करें। कीटोरोलैक हो गया, या फिर दोस्तों प्रोबेंसिड हो गया। तो ये हैं इसके ड्रग इंटरेक्शन। और भी इसके ड्रग इंटरेक्शन हो सकते हैं, इसलिए हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह लें, फिर इस दवाई का उपयोग करें। तो दोस्तों ये था video हमारा cefixime और ofloxacin tablet के कॉम्बिनेशन के ऊपर। आप देख रहे थे simple pharmacy study DRX Dharmendra के साथ। video आपको कैसा लगा हमें कमेंट में बताना ना भूलें। आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, कमेंट नहीं कर रहे हैं, तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करें। मिलते हैं दोस्तों अगले video में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।